नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। 2023 के चुनाव के exit poll क्या बता रहे हैं, ये बात तो अब आप अच्छे से जान गए होंगे, जिसमें बीजेपी को फायदा और कांग्रेस पार्टी को बड़ा नुकसान नजर आ रहा है। पर एक महत्वपूर्ण मुद्दा है मुस्लिम वोटर का। आखिर मुस्लिम वोटर्स ने किसे चुना, इसे जानना और समझना काफी जरूरी है। Telangana की 40 विधानसभा सीटों पर जीत हार खुले तौर से मुसलमान वोटर ही तय करते हैं। Telangana में तो exit poll में कांग्रेस पार्टी जीत दर्ज कर रही है, पर बाकी राज्यों में मुस्लिम वोटर्स ने किसे वोट दिया है, आज ये पूरा गणित समझेंगे। चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
Telangana से जो exit poll सामने आए हैं उसमें साफ समझ में आ रहा है कि मुस्लिम वोट बैंक Congress पार्टी को मिला है। बाकी राज्यों में क्या क्या है?
देखिए, ये जो पांच राज्यों में चुनाव हो रहे हैं, ये 2024 के चुनाव से पहले का आखिरी चुनाव है और मोटा मोटी ये समझ में आ जाता है कि 2024 में क्या होगा। रिजल्ट से नहीं, रिजल्ट से नहीं, किस पार्टी का संगठन कितना मजबूत चल रहा है, कौन-कौन से मुद्दे आगे आने वाले हैं। नेता भाषण देने जाते हैं, अब ये उसको अभी समझेंगे कि कैसे कैसे इसको हम एनालाइज कर सकते हैं। और जनरली जो डिफरेंट सेगमेंट्स हैं उसका मूड क्या है। अब exit poll तो आ गया, तो टेलीविजन चैनल में क्या दिखाते हैं, सिर्फ दिखाते हैं ये लोग कितना परसेंट वोट मिल रहा है और कितना सीट आएगा। लेकिन exit poll सिर्फ उसी का नहीं होता है। जब ये सर्वे करने वाले जाते हैं, लोगों से पूछताछ करते हैं, तो उनका नाम भी लेते हैं, एज ग्रुप भी लेते हैं, एजुकेशन भी लेते हैं, ये करते हैं और उसके बाद तीन चार सवाल पूछते हैं। तो जो डाटा आपको टेलीविजन पे अखबारों में छपता है वो परसेंटेज ऑफ वोट का और सीटों का। बहुत सारे लोग तो परसेंटेज ऑफ वोट भी नहीं दिखाते, सिर्फ सीटों पे, क्योंकि लोगों को इंटरेस्ट बस इतना में ही है।
हम्म।
लेकिन राजनीति के नुएंसेस को समझना है तो इन लोगों के द्वारा जो बाकी आर्टिकल लिखे जाते हैं कि भाई चाणक्य ने यह सर्वे किया, तो सर्वे में बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं, तो जो सर्वे करने वाली जो एजेंसियां होती हैं उनके पास ये डाटा भी आ जाता है कि मुसलमान किसको वोट कर रहा है, दलित किसको वोट कर रहा है। अब जो exit poll आया है और हर पॉलिटिकल पार्टी दूसरे राज्य के चुनाव में, और खास करके वो लोग जो नेशनल एस्पिरेशंस रखते हैं, जैसे अखिलेश यादव हो गए, ममता बनर्जी, नीतीश कुमार, आरजेडी, अरविंद केजरीवाल, एनसीपी, ये लोग नेशनल पॉलिटिक्स में कंट्रीब्यूट करते हैं, तो इनकी भी नजर बनी हुई रहती है। वो चुनाव भले नहीं लड़ते हैं, लेकिन किस राज्य में क्या हो रहा है, वोटर्स और कौन ऑर्गेनाइजेशन, कौन एनजीओ, कौन सोशल एक्टिविस्ट, हवा का रुख नापने के लिए ये लोग उसमें बाकायदा दखल नहीं देते, एक ऑब्जर्वेशन जरूर रखते हैं उन सारे चुनाव के ऊपर। कर्नाटक में चुनाव हुआ,
हम्म।
हम लोग इस पर डिस्कस कर चुके हैं कई बार, जब भाई अचानक से ऐसा क्या हुआ कर्नाटक में जीत गए और उसका रेमिफिकेशन क्या हुआ। कर्नाटक में Congress पार्टी के पास मुस्लिम वोटर्स नहीं थे, कर्नाटक में जेडीएस को दिया जाता था। अब हुआ क्या, वो Congress पार्टी के पास क्यों चला गया? क्योंकि कर्नाटक और केरल वहां पीएफआई बड़ा मजबूत है और उसकी, उसका जो पॉलिटिकल विंग है, जो शायद अभी बैन नहीं हुआ है, एसडीपीआई, उसके साथ Congress पार्टी का एक टैसिट अंडरस्टैंडिंग है, मतलब ओपन नहीं, वो अंदर अंदर उनके साथ मिलकर काम करते हैं। और आज की तारीख में PFI is the biggest Muslim organisation, though it is a banned one, प्रतिबंधित है, क्योंकि वो दंगा कराती है, पता नहीं वो क्या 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 क्या, चीन से भी पैसा आता है, ये सारी चीजें जो है वो सीए आंदोलन के बाद जो इन्वेस्टिगेशन हुआ उससे सामने आया। सिर्फ यूपी, यूपी के अंदर पंद्रह दिन के अंदर इन लोगों ने ढाई सौ करोड़ रुपए विड्रॉल किए थे और बांटे थे, और जगह जगह आगजनी और प्रोटेस्ट वो एक हजार शाहीन बाग बनाएंगे उसमें वो खर्च किया था। तो इसका इंपैक्ट क्या हुआ कि जो मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशंस जो है वो अंदर अंदर इन्होंने काम किया, फील्ड बनाया और लास्ट मोमेंट में वोट ट्रांसफर कर दिया Congress पार्टी को। मिला क्या मिला? आज की तारीख में कर्नाटक के अंदर जो टीपू सुल्तान के ऊपर बंद, बंद प्रतिबंध हो गया था वो हो गया, गाय का मांस मिल रहा है वहां पे, गोकशी हो रही है वहां पे, जो है आपको हिजाब बाकायदा खत्म, पहले, पहले की सरकार ने मना कर दिया था, अभी बिना किसी को बोले हुए स्टार्ट हो गया। तो इसका मतलब है कि जो संगठनों ने, जो मुस्लिम संगठनों ने वहां पे Congress पार्टी को सपोर्ट किया, they got so many things in return, including post, ठेका जो सरकार चलाने के बाद जो आप देते हैं किसी को। इमीडिएटली आइए आप Telangana में। Telangana में किसको वोट मिल रहा था? तो बीआरएस को मिल रहा था।
हट गए, चले गए किसके पास? कांग्रेस पार्टी के पास। और यहां तो एलानिया हुआ,
बिल्कुल,
चार चार बड़े बड़े संगठन इन्होंने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि हम कांग्रेस पार्टी के साथ हैं। तो हैदराबाद को छोड़ करके वो अब राजस्थान की रिपोर्ट आई, वहां भी पीएफआई को बाकायदा आपने शरण दी। वहां पे कोटा में नेशनल कॉन्फ्रेंस हुआ पीएफआई का, एक बैंड ऑर्गेनाइजेशन का, तमाम सुविधाएं दी गई गहलोत सरकार की तरफ से। और इसलिए आप देखिए सरतन से जुदा कहां? राजस्थान में। हनुमान जयंती के ऊपर जो पहला पत्थर गिरा कहां गिरा? राजस्थान में। मोटरसाइकिल से झगड़ा हो जाएगा, किसी स्ट्रीट वेंडर से झगड़ा हो जाएगा, 2000 लोग जो है आ जाएंगे, दंगे जैसी स्थिति बन जाएगी। क्यों? पीएफआई मजबूत है। क्या खबर आ रही है? 83% वोटर्स जो है मुस्लिम्स, उन्होंने वोट किया कांग्रेस पार्टी को। अब भाई भारतीय जनता पार्टी में तो कोई मूर्ख बैठे हुए नहीं है, उनको तो मालूम है मुस्लिम वोट तो हमको मिलता नहीं है, चाहते भी नहीं है लोग, उम्मीदवार भी नहीं खड़े करते, ठीक है कोई बात नहीं।
जी।
तो ये जो अभी exit poll और ये जो वहां से जो सिग्नल्स मिल रहे हैं वो किसके लिए है? वो सिग्नल है ममता बनर्जी के लिए, वो सिग्नल है अखिलेश यादव के लिए, अरविंद केजरीवाल। देखिए सारे लोग एक्टिव हो गए अचानक से। आज जो है एफआईआर कर दी ममता बनर्जी तेरह चौदह के खिलाफ, मोदी के खिलाफ। ये भाई अमित शाह गए वहां पे कल भाषण देने के लिए, वो प्रोटेस्ट करने के लिए उतर गए। भाई क्यों? अब तो मोदी के सामने लड़ना पड़ेगा, चिल्लाना पड़ेगा, गाली गलौज करना पड़ेगा, मुसलमानों के सामने यह बताना पड़ेगा कि हमसे बेहतर बीजेपी को कोई नहीं लड़ सकता। वो वहां कह रही है कि किसी माय के लाल में दम नहीं है कि सीए को लागू करा दे। क्यों कह रही है? अचानक से क्या पड़ गया ऐसा? सिग्नल मिल रहा है कि Muslimvoters Congress पार्टी ने थ्रू डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस, चाहे वो जमीयत हो, चाहे फिर वो पीएफआई हो, चाहे वो आ, मिल्ली काउंसिल हो, इस तरह के ऑर्गेनाइजेशंस, जमात वाले हो, उनके जरिए मौलाना हो सबको ये लिफाफा भेज भेज के ये वोट, मुस्लिम वोट को अपनी तरफ कर रहे हैं। ये लोग तो सड़क पे आ जाएंगे भाई। जैसे जेडीएस के पास कोई दूसरा चारा नहीं बचा, वो भारतीय जनता पार्टी के साथ गठबंधन, अभी बीआरएस वाले भी माथा पीटेंगे भाई इनके ऊपर भरोसा नहीं किया जा सकता है, हम जो है वापस आप देखेंगे अगर सरकार नहीं बनी बीआरएस की, वो भारतीय जनता पार्टी के साथ आएंगे। क्यों? उनको समझ में आ जाएगा ये तो मामला खत्म हो गया।
अभी अखिलेश यादव ने एक सर्वे कराया, वो हम लोगों ने डिस्कस किया था अभी एक पंद्रह बीस दिन पहले, वो संडे गार्डियन में वो रिपोर्ट आई थी कि 60% मुस्लिम्स यूपी के अंदर ऑलरेडी Congress पार्टी की तरफ उनका झुकाव बढ़ने लग गया है। कई सारे रीजंस हैं उसके, नॉट ओनली भाई Congress पार्टी की वजह से, देर आर मेनी रीजंस। उसमें कुछ अखिलेश यादव का बर्ताव भी है, मुसलमान के लीडर से नहीं मिलते। आपने वो आ, ये जो रामपुर वाला क्या नाम है उसका, आजम आजम खान, उसको आप बचा नहीं पाए।
आजम खान,
तो इस तरह से बहुत सारी चीजें उनका अपना चल रहा है। और जो कोई भी वो मोदी के टुकड़े टुकड़े करने वाला, बोटी बोटी करने वाला, वो उसको Congress में आ गया। तो ये धीरे धीरे करके ये मैसेज जा रहा है। अब अखिलेश यादव के पास से 20% भी मुस्लिम निकल गया, जमानत जब्त होगी हर जगह, एक भी सीट नहीं जीत पाएंगे वो लोकसभा में, पत्ता साफ हो जाएगा विधानसभा में भी।
हम्म।
और यही खौफ किसको, डर किसको, नीतीश कुमार को भी होगा, उधर भी होगा, सब तरफ होगा। तो ये जो मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशंस ने, मुस्लिम वोटर्स ने ये जो ट्रेलर दिखाया है ना,
जी,
बवाल हड़कंप मचा हुआ है, हाहाकार, ये तथाकथित इंडी अलायंस में। आगे आने वाले समय में आप देखेंगे कि इंडी अलायंस का जो घमासान होगा, वो फाइट अभी बीजेपी और Congress लड़ रही थी राज्यों में, उससे ज्यादा खराब लड़ाई इंडी अलायंस के अंदर शुरू होगा।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो Telangana में इस बार सियासी समीकरण बदलते नजर आ रहे हैं। अधिकतर exit poll में जहां इस राज्य में Congress की बड़ी जीत का दावा किया जा रहा है, तो वहीं ओवैसी की पार्टी अपनी मौजूदा सीटों को बचाने में कामयाब होती दिख रही है। लेकिन पार्टी के लिए चिंता की बात दूसरे विधानसभा क्षेत्रों में मुस्लिम वोटरों का Congress की तरफ जाना है। खैर, मुस्लिम वोटर का बड़ा अहम योगदान भी है। अब देखना होगा तीन तारीख को नतीजे किसके पक्ष में जाते हैं। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।
हमारे व्रत, हमारी परीक्षा, लक्ष्य तक पहुंचने की हमारी संयमित प्रतीक्षा। हमारे छठ से और हमारे हठ से पूरी दुनिया वाकिफ है। हमें विकल्प पर नहीं, अपने दृढ़ संकल्प पर अटूट विश्वास है, क्योंकि हार हम मानेंगे नहीं और विपरीत परिस्थितियों पर प्रहार हम छोड़ेंगे नहीं, जब तक हमारी जीत सुनिश्चित नहीं हो जाती, क्योंकि हम बिहार से हैं।
Capital TV पर मैं अमित प्रकाश लेकर आ रहा हूं बिहार पर एक ब्रांड न्यू स्पेशल शो, हम बिहार से हैं।